हलो दोस्तो दोस्तो 2007 को एक निफटी को और बैंट निफटी को ठीकनिकल एनलसेस करने वाले हैं तो हम आज के हमारे एंजल बन चल्पर परने पर। मध्यरें मेलेटे होने वाला है . Am before च साथ यहां पर एंदिख सकते हैं आप को लेस कि अधो को साच कर सकतें हैं के निफ्टी अभी हमारे watch list में added है और यहाँ पर उसका जो चार्ट है वो open है तो आप चार्ट पर क्या कर सकते हैं यहाँ से अपना time frame बदल सकते हैं candle बदल सकते हैं यहाँ से indicator जो भी लगाना है वो लगा सकते हैं तो time frame और candle तो सही है indicator लगा लेते हैं तो हमारा जो indicator है वो है दोस्तो bollinger band का तो देखिए आच चुका है दोस्तो second number पर इस पर जैसे click करेंगे यह दोस्तो लग चुका है चार्ट पर अब यहाँ से हम चार्ट पर दोस्तो tools का उपयोग करेंगे तो सबसे पहले एक horizontal line जो सबसे उपर लगाते हैं सबसे ज़्याद है दोस्तो यहाँ पर rejection लिया है दोस्तो ठीक है और उसके साथ support पर लगाते है तो support में सब पहले यहाँ पर ठीक है तो आप देखिए यह जो 20,250 रुपे का level था ठीक है यह आज की date में 20,150 का अगर यह तूटता है तो दोस्तो काफी ज़्यादा pressure में हमें Nifty देखने को मिलेगा और यहाँ से support लेकर अगर उपर जाता है ठीक है और 20,250 का level तोड़ता है उपर की side में तो यह comfort zone में हमें देखने को मिल सकता है ठीक है अब इसी प्रकास से बैंक निफ्टी को भी analysis कर लेते हैं और यह analysis का लिए education की purpose से कर रहे हैं ठीक है अब यहाँ पर आप देख सकते हैं first number पर बैंक निफ्टी आ चुका है इस पर जैसे click करेंगे watch list में लग चुका है अब बैंक निफ्टी में भी दोस्तो यहां से सबसे पहले एक यह वाला level में आप लोगों को दिखाना चाहूँगा और एक यह वाला range मतलब यह range बनी है ठीक है support की मैं बात करता हूँ support में यह level था और जो next सबसे बड़ा support level है ना दोस्तो वो अभी अब active है ठीक है अब यहां पर देखें यह दोस्तो 46,000 400 का level जो अभी तक break नहीं हो पाया यह दो बार break हुआ लेकिन fail हो गया यहां पर कुछ समय बिताना था दोस्तो लेकिन वो proper नहीं बिता पाया ठीक है और काफी जादा दोस्तो यहां पर अब यह 46,000 का level टूट जाता है ना तो और ज़्यादा हमें दोस्तो pressure देखने को मिल सकता है और 45,900 का जो level है वो next support level का काम कर सकता है ठीक है और इन level के ऊपर निकलेगा जब दोस्तो हमें bank nifty comfort zone में जाते देखने को मिलेगा ठीक है तो हमने यह NLSS का लिए Nifty और bank nifty को हमान लीजे हमें चार्ट पर ही पोजिशन लेना है तो देखें चार्ट पर ही buy का और sell का option दिख रहा है buy करना है यहां sale तो हमें buy चलो buy पे click करेंगे तो हमें यहां पर कितने lot buy करना है तो दोस्तो मान लीजे 5 lot buy करना है तो वहाँ पर भी आप लोगों के लिए वह शांदार फीचर लेकर आया है एंजलवन है जैसे कि आप दोस्तो लेफ्ट एंड साइट पर देखें आपको हमारा जो मोबाइल एप्लिकेशन उसको उपन के है उसको थोड़ा से उपर करेंगे तो यहाँ पर हमें एक option देखने को मिल जाएगा जिसका नामें इंस्टाटेट इस पर हम दोस्तों बढ़िया तरीके से क्लिक करेंगे एक पेज ओपन होगा इस पेज पर हमें सारी सुभीदा देखने को मिलने वाली है दूसरे किसी पेज पर जाने की जरूरत नहीं है यह देखिए निफ्टी यहां पर बेंक आप यहां से देख लो ठीक है यह ब्लूगलर का प्लस का आइकॉन देखने को मिल रहा है इस पर जैसे क्लिक करेंगे दोस्तों तो हमारे सामने सार्च बॉक्स आ जाएगा आप वहां से निफ्टी बैंक निफ्टी किसी स्टॉक को भी सच कर सकते हैं अभी कोई दिक्कत नह करें कितने quantity लेना मतलब 5 लॉट तो आप देख सकते हैं यह जो पांच लॉट है न यह निफ्टी के कॉल के है जिसका प्राइज यह वह कितने क्यारे पता चल रहा है साहती में बाहर पे क्लिक करेंगे ठीक है उसके साहती आप देख सकते हैं confirm का रहा है confirm पे हम दोस्तों जै झाल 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 झाल